Hello friends, welcome to Maa Saraswati classes YouTube channel. इस वीडियो में हम लेकर के आए हैं इलेक्ट्रॉनिक्स मैकेनिक्स के टॉपिक Digital Electronics को। ये ALP technician CBT two exams के लिए काफ़ी इंपॉर्टेंट टॉपिक है और इसमें ऐसी प्रोबेबिलिटी है कि इसके दो नंबर के क्वेश्चन इस टॉपिक से आने के पूरे पूरे चांसेस हैं। साथ ही साथ ये जो टॉपिक है वो आपके RRB JE junior engineer जो 2019 की परीक्षा होने वाली है उसके लिए भी ये टॉपिक काफ़ी इंपॉर्टेंट है। तो आइए इन सभी यहाँ पे जो भी टॉपिक में Binary, Decimal, Octal और Hexadecimal जितने भी नंबर सिस्टम्स होते हैं उनको यहाँ पे डिटेल में समझते हैं और इनका कन्वर्जन कैसे करते हैं वो सारी चीज़ें भी इस वीडियो में डिटेल्स में समझते हैं। तो नंबर सिस्टम्स जो होते हैं वो चार टाइप के होते हैं। नंबर एक होता है आपका Decimal number system, सेकंड होता है आपका Binary number system, थर्ड होता है आपका Octal number system और फोर्थ होता है आपका Hexadecimal number system. तो पहला अगर Decimal number system की बात करें तो Decimal number system वह नंबर सिस्टम होता है जिसका यूज़ हम जो है वो रेगुलर अपने दैनिक जीवन में उसका यूज़ कर रहे होते हैं और ये जो है वो दशमलव नंबर सिस्टम भी कहलाता है। इस सिस्टम का जो बेस होता है उसको टेन बेस माना जाता है और इसमें जो इंडिपेंडेंट डिजिट होते हैं वो होते हैं आपके ten, zero, one, two, three, four, five, six, seven, eight और नाइन तक। तो ये टोटल इसमें टेन डिजिट होते हैं और इंडिपेंडेंट डिजिट जो है वो यहाँ पे इसके बारे में डिटेल से इंफॉर्मेशन दे दी गई है। अगर इसके एग्जाम्पल की बात करें तो ये कुछ इस टाइप से इसको डिनोट कर किया जाता है, जैसे कि ये एक नंबर सिस्टम है, फिर उसके जो यहाँ पे बेस जो है उसको टेन लिख दिया जाता है, जिससे ये समझ में आता है कि ये एक जो है नंबर सिस्टम है। सेकंड अगर बात करें Binary number system, तो Binary number system जो होता है उसमें दो डिजिट होते हैं, जीरो और वन, ठीक है, और इसका जो बेस होता है वो दो होता है। जीरो और वन इसके दो डिजिट होते हैं। एग्जाम्पल की बात करें तो कुछ इस प्रकार से होता है, जैसे कि one zero one zero one, इसका जो बेस होगा वो उसको दो लिखा जाएगा। अगर हम बेस नहीं लिखेंगे तो फिर वो चीज़ ज़्यादा क्लियर नहीं होगी कि ये कौन सा नंबर सिस्टम है, ठीक है। Binary में तो फिर भी समझ में आ जाएगा कि ये वन जीरो वन जीरो type कुछ है, लेकिन अगर बाकी नंबर सिस्टम्स की बात करें तो वहाँ पे बेस लिखना बहुत ज़रूरी होता है, तभी उसका बेस समझ में आता है कि ये कौन सी नंबर सिस्टम है। हालांकि Binary में भी आपको बेस लिखना अनिवार्य होता है। थर्ड अगर नंबर सिस्टम की बात करें तो वो होता है आपका Octal number system. इसमें जो आधार यानी कि बेस नंबर होते हैं वो होते हैं आठ, जैसे कि zero one two three four five six seven तक। एग्जाम्पल की बात करें तो कुछ इस प्रकार से इसको डिनोट किया जाता है। अब बात आती है Hexadecimal number system की। तो Hexadecimal number system में जो है आधार जो होता है वो सोलह आधार इसका होता है और जिसमें जो प्रथम दस अंक होते हैं यानी कि फर्स्ट टेन नंबर्स जो होते हैं वो कुछ इस प्रकार से होते हैं, जीरो से लेकर नाइन तक, zero one two three four five six seven eight और नाइन, ठीक है। और बाकी के जो छह डिजिट होते हैं वो कुछ इस प्रकार से लिखे जाते हैं A B C D E F, जहाँ पे ए बी सी डी का कुछ इस प्रकार से मतलब होता है कि ए का मतलब होता है टेन, बी का होता है इलेवन, सी का ट्वेल्व, डी का थर्टीन और ई का आपका फोर्टीन और एफ का फिफ्टीन। तो इसको कुछ इस प्रकार से एग्जाम्पल के तौर पर डिनोट किया जाता है। अब हम आगे देखते हैं कि इनको कन्वर्जन कैसे करते हैं, इनका चेंज कैसे करते हैं, क्योंकि ये जो न्यूमेरिकल क्वेश्चन होते हैं ये डेफिनेटली आपके एग्जाम में आ सकते हैं। तो इनका कन्वर्जन देखना है, हर प्रकार के नंबर सिस्टम को देखना है कि जैसे Binary को है, Decimal को Binary में कैसे चेंज करते हैं, Decimal को Octal में कैसे चेंज करते हैं, Decimal को Hexadecimal में कैसे चेंज करते हैं और बाकी के जितने भी नंबर सिस्टम्स हैं तो उनको हम कैसे चेंज करते हैं। तो सबसे पहले हम बात करेंगे Decimal से, ठीक है। Decimal number system से पहले हमने देखा Decimal टू Binary कन्वर्जन। अब Decimal टू Binary कन्वर्जन कैसे करते हैं, तो Decimal का आपको पता होगा कि Decimal मान लीजिए एग्जाम्पल के तौर में हमने लिया तेरह, ठीक है। अब तेरह को हमें जो है वो इसको Binary में कन्वर्जन करना है, तो क्या करेंगे कि Binary का जो आधार होता है वो कितना होता है, दो, ठीक है, दो इसका बेस होता है, इसलिए तेरह में हम क्या करेंगे, दो से इसको डिवाइड कर देंगे, दो से डिवाइड कर देंगे कुछ इस प्रकार से, जहां पे आप देख सकते हैं ये लिखा हुआ है यहाँ पे, और इसको थोड़ा जूम कर लेते हैं, ठीक है। यहाँ पे ये तेरह लिखा हुआ है, तो अब इसको दो से डिवाइड करेंगे तो एक बार इसका भाग देंगे तो आएगा कितनी बार, छह बार गया, यानी कि दो छः बारह। इसमें शेषफल कितना बचा, एक, वो इसके सामने लिख दिया हमने, ये जस्ट इसके सामने लिख दिया। अब फिर छह में दो, दो का भाग दिया तो कितनी बार गया, तीन बार गया, ठीक है। शेषफल कितना आया, जीरो, तो ये इसके सामने लिख दिया। फिर अब तीन में दो का भाग दिया तो कितनी बार गया, दो एकम दो, एक बार गया, एक बार गया तो एक इधर लिख दिया और शेषफल कितना आया वो इस सामने लिख दिया। अब दो का एक में फिर से भाग दिया तो एक भी बार नहीं जाएगा, जीरो बार जाएगा और शेषफल कितना बचेगा, ज्यों का त्यों एक, तो वो इसके सामने लिख दिया। तो इस प्रकार से हम इनको सामने इस प्रकार से लिख लेते हैं। फिर क्या करना है इनको कि जो नीचे से काउंट करते हैं और ऊपर की ओर काउंट करके जाते हैं। तो जैसे पहले वन है तो वन को हम लिख लेंगे कुछ इस प्रकार से, फिर वन है तो फिर वन को लिख लेंगे, फिर जीरो है तो जीरो को लिख लेंगे और फिर वन है तो वन को लिख लेंगे। तो इस प्रकार से इसको लिख देंगे और फिर इसका जो बेस होगा वो दो इसका बेस लिख देंगे जो कि इसका आंसर होगा। तो ये तो बात हुई अगर जो Decimal number system है वो पूरी तरीके से कुछ इस प्रकार से लगा, लेकिन अगर इसमें दशमलव लगा हुआ है तो फिर कैसे इसको चेंज करेंगे, तो आइए उसके बारे में भी यहाँ पे देख लेते हैं कि मान लीजिएगा एक संख्या है इस प्रकार से जिसका जो, जो कि इस प्रकार से लिखी हुई है, ये देख सकते हो आप जीरो दशमलव छः दो पाँच और इसका बेस है कितना टेन, तो इसका चेंज करना है टू में। कई बार एग्जाम में क्या होता है कि वहां पे आपको ये नहीं बताया जाता है कि ये कौन सा नंबर सिस्टम है और कौन से में चेंज करना होता है, कुछ इसी प्रकार से इतना ही लिख दिया जाता है। तो उसके बेस से आपको समझ लेना है कि जैसे अगर इसका टेन बेस लिखा हुआ है तो इसके टेन बेस से ये समझ में आता है कि ये जो है Decimal number system है, ठीक है। और यहाँ पे जो भी हमें ज्ञात करना हो उसके बेस में देख लेना है। तो ये टू है तो इसका मतलब ये है कि ये Binary number system है। तो पूरा का पूरा मतलब ये हो गया कि Decimal टू Binary में इसको कन्वर्जन करना है। तो अब क्या करेंगे, इसका Binary का जो बेस होता है वो टू होता है, इसीलिए अगर दशमलव टाइप की इस प्रकार से संख्या है तो उसमें क्या करेंगे, टू का पहले मल्टीप्लाई करेंगे और मल्टीप्लाई करेंगे तो जो यहाँ पे आंसर आएगा उसका, तो आंसर में जो आगे की संख्या होगी वो लिख लेंगे। तो वो इसके सामने लिख ली वन, ठीक है, इसमें वन आया तो वन यहाँ पे लिख लिया। अब टोटल कितना बचा, zero point two five. Zero point two five को फिर से लिखा और टू से फिर से मल्टीप्लाई किया तो कितना आया आपका जीरो पॉइंट फाइव जीरो। अब इसके आगे क्या आया जीरो, तो जीरो को यहाँ पे लिख लिया और जीरो पॉइंट जो जो पॉइंट फाइव जीरो है उसको फिर से हमने टू से मल्टीप्लाई किया तो यहाँ पे कितना आया वन पॉइंट जीरो, तो वन इसका आया तो वन को इसका इधर लिख लिया। अब इधर क्या बचा था आपका जीरो, जीरो को फिर से हमने टू से मल्टीप्लाई किया तो ये कितना आया आपका जीरो पॉइंट जीरो हो जाएगा और यहाँ पे आगे कितना आया जीरो। तो कुछ इस प्रकार से इसको हमने फिनिश किया। अब इसको कैसे लिखना है, तो इसको हम लिखेंगे ऊपर से नीचे की ओर, ठीक है। Decimal अगर यहाँ पे दशमलव टाइप में कर रहे हैं तो फिर ऊपर से नीचे की ओर चलना पड़ता है हमें। तो ऊपर सबसे पहले कौन सी संख्या दी हुई है आपकी वन, तो वन को हमने यहाँ पे देख सकते हैं, तो वन है, फिर जीरो है, फिर वन है, फिर जीरो है। तो इसको लिखने से पहले क्या करेंगे कि जीरो यहाँ पे देखेंगे कि कितने जीरो पॉइंट वन लिख, यानी कि जीरो पॉइंट है तो इसको स्टार्ट कर देंगे जीरो पॉइंट से और फिर लिख देंगे वन जीरो वन जीरो और इसका बेस लगा देंगे टू। तो इस प्रकार से आपका जो Binary है वो Decimal में चेंज हो जाएगा, चाहे वो आपके दशमलव टाइप में हो तो भी आप इस प्रकार से चेंज कर पाएंगे और आपका बिना दशमलव में है तो फिर आप उसको इस प्रकार से चेंज कर पाएंगे। अब हम बात करते हैं Decimal टू Octal. Decimal को Octal में कैसे चेंज करते हैं वो एक बार देख लेते हैं। यहाँ पे ये देख सकते हैं आप, Decimal number system में दिया हुआ है और इसको चेंज करना है आपको Octal में, ठीक है। तो पहले हम क्या करेंगे, कुछ अगर इस प्रकार की संख्या दी हुई है हमें तो इसको क्या करेंगे कि पहले जो दशमलव के आगे जितनी संख्या होती है उसको लिख लेते हैं। अब इसका Octal का बेस कितना होता है आठ, तो आठ से इसको हम क्या करते हैं इस प्रकार से इसके गुणनखंड बनाते हैं, यानी कि इसको डिवाइड करते हैं। अब आठ का भाग अगर हम छः सौ सतहत्तर में देंगे तो ये आपका चौरासी बार जाएगा और शेषफल कितना बचेगा आपका पाँच बचेगा। तो ये संख्या इधर लिख ली और इसका शेषफल हमने इस तरफ उसके जस्ट सामने लिख लिया। फिर इसी प्रकार आठ का भाग चौरासी में देंगे तो कितनी बार जाएगा, दस बार जाएगा और शेषफल कितना बचेगा आपका चार बचेगा, जो कि यहाँ पे हमने फिर से लिख लिया। फिर आठ का भाग हम दस में देंगे तो कितनी बार जाएगा, एक बार जाएगा और इसको हमने फिर क्या करेंगे कि जो शेषफल बचेगा दस में से आठ जाएगा और शेषफल बचेगा दो, तो दो इधर लिख लिया। अब केवल कितना बचा एक, और आठ का भाग एक में देंगे तो नहीं जाएगा और शेषफल क्या रहेगा, ज्यों का त्यों एक रहेगा। तो ये हो गया आपका ये दशमलव के पहले वाली जो संख्या थी छह सौ सतहत्तर उसका। अब इसको भी किस प्रकार से हमें लिखना है, तो नीचे से ऊपर की ओर जाते हुए लिखना है। तो नीचे क्या है वन टू फोर फाइव, तो वन टू फोर फाइव यानी कि बारह पैंतालीस पहले लिख लिया।
अब इसके बाद आते हैं हम दशमलव की संख्या के किस प्रकार से चेंज करते हैं, तो ठीक वैसे ही करते हैं दशमलव की संख्या का चेंजेस जैसे हमने Binary में किया था। लेकिन Binary में क्या किया था कि उसका बेस दो होता है तो दो से गुणा किया था, लेकिन Octal का बेस कितना है, आठ है, तो इसको आठ से डिवाइड यानी कि गुणा करना है। अब आठ से गुणा करना है तो इसको यहाँ पे थोड़ा सा जूम करके देख लेते हैं कि आपका जो यहाँ संख्या थी कितनी थी, ये थी, तो इसके पहले क्या थी, पॉइंट बत्तीस थी, तो इसको लिख लेते हैं कुछ इस प्रकार से, जीरो पॉइंट बत्तीस मल्टीप्लाई आठ से करेंगे तो इसका क्या हो जाएगा, इतना आएगा। और जो आगे की संख्या होगी, दशमलव से पहले की संख्या होगी, उसको हम लिख लेंगे और बाकी संख्या में फिर से आठ से गुणा कर देंगे। तो इसी प्रकार से इसको हम करेंगे और करते जाएंगे। जैसे ही आपका यहाँ पे पूरा हो जाएगा तो फिर इसको हम किस प्रकार से लिखेंगे, ऊपर से नीचे की ओर। ध्यान देना है कि दशमलव की पहले वाली जितनी भी संख्याएं होती हैं उनका अगर हम जो इस प्रकार से गुणनखंड निकालते हैं तो उनको नीचे से ऊपर की ओर लिखते हैं, और फिर दशमलव के बाद की कुछ इस प्रकार से अगर इनका करते हैं तो फिर इनको ऊपर से नीचे की ओर लिखते हैं। तो ऊपर से नीचे की ओर क्या आता है आपका, दो चार तीन छः पाँच छः और जीरो। तो इस प्रकार से इसको हमने यहाँ पे लिख लिया दो चार तीन छः पाँच छः जीरो, और इसका Octal का बेस जो था वो आठ था, तो आठ इसका यहाँ पे हमने बेस लिख दिया। फाइनली आपका ये Decimal टू Octal कन्वर्जन हो गया। अब आता है आपका decimal to hexadecimal conversion. Decimal to hexadecimal conversion में आपको यहाँ पे देख सकते हैं ये दिया गया है आपका Decimal में, और फिर इसको आपको चेंज करना है Hexadecimal में। Hexadecimal का जो बेस होता है वो कितना होता है आपका सोलह। तो सिंपली सा इसको आपको क्या करना है, सोलह के इसके बेस से आपको इसको डिवाइड करना है, और डिवाइड करके कुछ उसी प्रकार से डिवाइड करना है कि जितनी बार यहाँ डिवाइड जाता है वो लिख देते हैं, जितना उसका शेषफल लिखता है वो उसके जस्ट सामने लिख लेते हैं। फिर इसी प्रकार से जब पूरा तरीके से डिवाइड हो जाता है तो फिर इसको हम नीचे से ऊपर की ओर काउंट करते हैं। पहले दस लिखेंगे, फिर जीरो लिखेंगे, फिर चार लिखेंगे। तो ये तो ही आपकी दशमलव के पहले वाली जितनी संख्याएं थी उनका आपको यहाँ पे उनको जो भी उसका गुणनखंड था वो ज्ञात करना था। इसके बाद आते हैं दशमलव की बाद की संख्याओं का। तो दशमलव की बाद की संख्याओं को कुछ इस प्रकार से हम यहाँ पे कर लेते हैं। तो जिनके लिए क्या करना है, सिंपली सा उसी तरीके से करना है जैसा कि हमने Binary और Octal में किया था। लेकिन Hexadecimal में क्या करना है कि यहाँ पे आपको सोलह बेस होता है, सो सोलह से इसको मल्टीप्लाई करना है और बस बिल्कुल उसी तरीके से आपको ऊपर से नीचे की तरफ काउंट करके चलना है। अब इसमें आपको ध्यान क्या रखना है, ध्यान ये रखना है कि अगर यहाँ पे जैसे तेरह आया तो तेरह को तेरह नहीं लिखना है, क्या लिखना है आपको, यहाँ पे आप देखेंगे तो जैसे कि Hexadecimal में सॉरी हाँ Hexadecimal में क्या होता है कि ज़ीरो से लेके zero one two three four five six seven eight और नाइन, ठीक है, नाइन तक तो आप तो डिजिट चलते हैं। फिर इसके बाद आपका आता है ten eleven twelve थर्टीन और फोर्टीन और ये फिफ्टीन। तो फिर क्या करते हैं, टेन से लेके जो फिफ्टीन तक होती है उसको डिजिट में नहीं लिखते, बल्कि उसको हम इंग्लिश के लेटर में लिखते हैं, कैपिटल लेटर में, कि टेन को ए बोलते हैं, इलेवन को बी बोलते हैं, इसको सी लिख देंगे, इसको डी लिख देंगे, इसको ई लिख देंगे और इसको एफ लिख देंगे। तो ये चीज़ आपको थोड़ा सा ध्यान रखनी है यहाँ पे, ठीक है। तो यहाँ पे क्या आया था हमारा, पहले तो हमने इसको ज्यों का त्यों वैसा ही लिख लिया जैसा हमारा वहाँ पे रिजल्ट निकल के आ रहा था, यानी कि जो भी हमारा वहाँ पे मल्टीप्लाई या जो भी गुणनखंड करने पे आ रहा था वो लिख लिया यहाँ पे। अब सिंपली सा क्या करना है आपका, ये वन ज़ीरो जो है वो वन ज़ीरो आपका टेन है, यहाँ पे आप देखेंगे तो ये टेन है, ठीक है। तो टेन की वैल्यू क्या होती है, ए होती है Hexadecimal में, ठीक है। तो ये लिख लिया। फिर आपका जीरो चार तो वो ज्यों का त्यों लिख लिया। फिर दशमलव लगा है तो दशमलव आपने ज्यों का त्यों यहाँ पे लगा लिया है, ठीक है। फिर आता है आपका तेरह, तेरह की वैल्यू जो होती है वो डी होती है, चौदह की ई होती है, ग्यारह की बी होती है, ये वाली वैल्यू लिख दी, और आठ और पाँच ज्यों के त्यों हो गए। तो फिर आपका जो हो गया वो कुछ इस प्रकार से फाइनली आंसर हो जाएगा। आपको सिर्फ इतना आंसर नहीं लिखना है, ये आपका आंसर गलत माना जाएगा। आपको फाइनली इसको जो इसका पूरी तरीके से सही आंसर होता है वो कुछ इस प्रकार से आपको लिखना होगा। तो ये तो थे आपके Binary से Decimal से लेके बाकी के नंबर सिस्टम्स पर कन्वर्जन किया हमने। अब हम सीखते हैं Binary से लेकर के बाकी के नंबर सिस्टम्स का कन्वर्जन कैसे करते हैं। तो सबसे पहले हम देख लेते हैं binary to decimal conversion. Binary से Decimal number system में कैसे कन्वर्जन करते हैं वो यहाँ पे देख सकते हैं आप। तो Binary number system आपको पता ही होगा कि वन ज़ीरो वन ज़ीरो के फॉर्मेट में होता है और उसका जो बेस होता है वो दो होता है। अब यहाँ पे Decimal में करना है तो Decimal का बेस जो होगा वो टेन होगा, ठीक है। अब सिंपली सा यहाँ पे थोड़ा सा ध्यान दीजिएगा आप, इसको क्या करेंगे कि दशमलव के पहले वाली जितनी संख्याएं होंगी, ध्यान दीजिएगा दशमलव के इस तरफ वाली, इस तरफ वाली, ये आप देख सकते हैं जितने में हमने इसको अंदर अंडरलाइन करके बताया हुआ है। तो इन वाली संख्याओं के लिए क्या करेंगे कि सबसे पहला डिजिट क्या होगा आपका वन, ये देख सकते हैं आप सबसे पहला डिजिट वन है, तो वन को हमने यहाँ लिख दिया वन, मल्टीप्लाई किया टू, टू क्योंकि इसका Binary का बेस होता है, ठीक है, तो टू लिख दिया इसका। अब क्या करेंगे, इसके बाद वन के बाद कितने डिजिट बच रहे हैं, वन के बाद देखेंगे ये जो पहला वाला वन लिख लिया उसके बाद कित, कितने डिजिट बच रहे, बच रहे हैं, तीन बच रहे हैं, तो तीन की यहाँ पे हमने टू के लिए तीन की पावर रख दी, ठीक है। सिंपली सा वन मल्टीप्लाई टू की पावर थ्री, वन क्योंकि वन ज्यों का त्यों पहले वाला डिजिट रख दिया, ठीक है। फिर टू तो बेस ही होता है Binary का, और थ्री कहाँ से आया, थ्री यहाँ से लिखा क्योंकि इसके पीछे जो अंक थे वो तीन डिजिट थे, इसलिए पावर तीन कर दी, ठीक है। अब उसी प्रकार से सेकंड वाला वन लिखा हमने, जो सेकंड वाला वन आता है वो लिख दिया इस प्रकार से, फिर टू लिख दिया, और जो सेकंड वन के बाद कितने डिजिट हैं, दो ज़ीरो हैं, तो इनको हमने दो डिजिट जो थे वो डिजिट काउंट किए तो दो हुए और दो इसकी पावर बना दी हमने, ठीक है। तो ये वाली हो गई। अब फिर आया ज़ीरो, ज़ीरो इंटू टू, ज़ीरो इंटू टू की पावर वन, क्योंकि ज़ीरो के बाद जो पहला वाला ज़ीरो है आपका, इसके बाद एक ही ज़ीरो बचता है और उसको डिजिट में अगर हम करेंगे तो वो एक डिजिट कहलाएगा, तो यहाँ पे वन हो जाएगा, ठीक है। फिर आता है आपका ज़ीरो, लास्ट वाला ज़ीरो, उसको ज़ीरो को लिखा प्लस मल्टीप्लाई टू किया और इसके जो हमें पावर करना है वो ज़ीरो करेंगे क्योंकि उसके बाद कोई भी डिजिट नहीं है, ठीक है। दशमलव के बाद है लेकिन दशमलव के अगर इस तरफ देखें तो कोई भी डिजिट नहीं है और हमें दशमलव तक की अभी बात कर रहे हैं हम, तो इसके बाद इसको हमने ज़ीरो लिख दिया, ठीक है। तो इतना आपका सिंपली हो गया। अब बात करते हैं हम दशमलव के बाद की संख्याओं को कैसे करते हैं। तो दशमलव के बाद देख सकते हैं, अब दशमलव के बाद सबसे पहले कुछ इस प्रकार से आ रहा है दशमलव वन ज़ीरो वन वन, ठीक है। तो दशमलव के बाद जैसा ही आया आपका वन आया, तो इसको वन लिख दिया हमने कुछ इस प्रकार से, ये वन लिख दिया। फिर टू की पावर माइनस वन करेंगे क्योंकि ये पहला ही डिजिट है, ध्यान रखना है यहाँ पे टू की पावर माइनस वन करेंगे। सेकंड में फिर ज़ीरो है क्योंकि ज़ीरो जो है वो यहाँ का सेकेंडरी डिजिट है, तो टू की पावर माइनस टू कर देंगे। और फिर यहाँ पे वन है आपका, तो वन टू की पावर माइनस थ्री कर देंगे और फिर यहाँ पे टू की पावर माइनस फोर कर देंगे, कुछ इस प्रकार से। तो यहाँ पे आपको दोनों चीज़ों में ध्यान रखना है कि यहाँ पे आपका वो पावर किस प्रकार से लिखनी है और इस तरफ में आपको पावर कैसी लिखनी है, दोनों चीज़ें थोड़ा सा डिफरेंस होता है तो वो कर लीजिएगा आप, ठीक है। तो ये फाइनली कुछ इस प्रकार से हमारी इक्वेशन टाइप में आ जाएगी। फिर इसको हम कैलकुलेट करेंगे तो ये आपका आठ बन जाएगा, ये आपका चार बन जाएगा, ठीक है। ये आपका ज़ीरो हो जाएगा क्योंकि ज़ीरो में टू का मल्टीप्लाइंग करेंगे ज़ीरो होगा, ये भी आपका ज़ीरो हो जाएगा क्योंकि ज़ीरो इंटू टू की पावर जो ज़ीरो होती है, टू की पावर ज़ीरो होती है वो तो हो जाता है वन, लेकिन यहाँ पे ज़ीरो लगा है तो इसको ज़ीरो से मल्टीप्लाई करेंगे तो फाइनली ज़ीरो हो जाएगा, तो यहाँ पे ज़ीरो हो जाएगा। फिर इसको वन बाई टू हो जाएगा, इसको वन बाई फोर हो जाएगा, ये वन बाई एट हो जाएगा, ठीक है, सॉरी ये ज़ीरो बाई फोर हो जाएगा, ये वन बाई एट हो जाएगा और ये वन बाई फोर्टीन हो जाएगा। और इसको जब दशमलव में करेंगे तो कुछ इस प्रकार से आ जाएगा। और फाइनली जब इसको हम कैलकुलेट यानी कि इसको ऐड करेंगे तो ऐड करने के बाद जो संख्या होगी वो कुछ इस प्रकार से आ जाएगी हमारी कि बारह दशमलव छः आठ सात पाँच, ठीक है। अब ये क्या हुई, इसका हमने Decimal में चेंज किया, इसलिए इसका बेस जो लिख दिया वो टेन लिख दिया। तो Binary टू Decimal में हमें इस तरीके से इसका कन्वर्जन करना होता है। अब आते हैं हम binary to octal conversion. Binary to octal, binary में हमें ये नंबर सिस्टम, ये इतनी संख्या दी हुई है, अब इसको हमें कैसे कन्वर्जन करना है, Octal में इसको चेंज करना है। Octal का बेस जो होता है वो एट बेस होता है, एट बेस होता है, इसका मतलब होता है कि उसमें जो डिजिट होंगे वो एट डिजिट होंगे, यानी स्टार्टिंग होगी zero one two three four five six और सेवन, तो ये टोटल डिजिट हो जाते हैं आपके एट, इसलिए इसको Octal number system कहा जाता है। अब इसको क्या करना है हमें, यहाँ पे इसको ध्यान देना है कि यहाँ पे हम इसके जो इस तरीके से इस तरफ चलेंगे। कौन तरफ चलेंगे, इसके राइट साइड से लेफ्ट साइड की ओर चलेंगे। ये होगा इसका राइट साइड और ये हो गया लेफ्ट साइड, ठीक है। तो लेफ्ट राइट से लेफ्ट की ओर चलेंगे और तीन तीन का इनका जो होगा वो एक टाइप से पेयर बना लेना है, ठीक है। तीन तीन डिजिट का पेयर बना लेना है। तो अगर हम पीछे से देखेंगे, पीछे से ही देखना, दशमलव के बाद की अभी हम बात कर रहे हैं, यहाँ तक की बात कर रहे हैं, इसको हमें अभी देखना नहीं है, इस वाले पोर्शन को अभी नहीं देखना, हम सिर्फ इतनी बात कर रहे हैं, ठीक है। तो इसको क्या करेंगे कि तीन तीन में पेयर बना लेंगे। तो अभी हम इसकी बात ही नहीं कर रहे हैं, यहाँ पे इसको रख देते हैं। तो इसको सिंपली सी देखेंगे, ये हो जाएगा आपका जीरो वन जीरो जीरो, तो वन जीरो जीरो इसको ऐसा लिख लिया। फिर इसके बाद बचता है आपका वन वन जीरो, तो वन वन जीरो ये आपका ऐसा लिख लिया। फिर इसके बाद बचता है आपका ये वाला जीरो जीरो वन, तो जीरो जीरो वन ये लिख लिया आपने। अब फाइनली बचता है आपका डबल वन, ठीक है, ये इतना संख्या बचती है, तो इसको लिख लेंगे हम डबल वन, ठीक है। अब इसका पेयर नहीं बन रहा है, तीन तीन डिजिट का पेयर बनाना है, तीन का इसका पेयर नहीं बन रहा है, तो क्या करेंगे हम इसके आगे एक और ज़ीरो लिख लेंगे, क्योंकि आगे ज़ीरो लगाने से उस संख्या में कोई भी परिवर्तन नहीं होगा। मान लीजिएगा अगर हमारी नॉर्मली संख्या जो है वो दस है, तो अगर हम दस के आगे ज़ीरो लगा देंगे तो वो दस ही कहलाएगा, इसीलिए उसको आगे ज़ीरो लगा लेंगे, ठीक है। तो ये तीन का पेयर हमारा बन जाएगा। अब हम बात करेंगे यहाँ पे इसके दशमलव के बाद की संख्याओं की। तो दशमलव की बाद की संख्याओं को भी सिंपली सा उसी तरीके से हमें इसको करना है जैसे हमने किया था। तो ये तीन का पेयर बनेगा तो ये हो जाएगा जीरो जीरो वन, फिर इसका तीन का पेयर बनेगा तो ट्रिपल वन हो जाएगा, यहाँ पे तीन का पेयर बनेगा तो वन जीरो वन हो जाएगा, और यहाँ पे तीन का पेयर बनेगा तो ट्रिपल जीरो हो जाएगा। इस प्रकार से इसका हमें जो है लिख लेना है। अब लिखने के बाद अब क्या करना है, अब सिंपली सा आपको यहाँ पे ध्यान दीजिएगा, ये वाले चीज़ समझ लीजिएगा तो आपका ये सिंपल सा बन जाएगा। Octal में नंबर सिस्टम में डिजिट कितने होते हैं, आठ डिजिट होते हैं। तो आठ डिजिट हमने यहाँ पे इस प्रकार से लिख लिए, zero one two three four five six seven तक, ठीक है। अब इसके बाद क्या करना है, आपको एक फॉर्मूला अप्लाई करना है। सिंपली सा फॉर्मूला क्या अप्लाई करना है, चार प्लस दो प्लस एक बराबर सात। यहाँ लिख लेना है आपको चार प्लस दो plus one is equal to seven, क्योंकि नंबर सिस्टम में यानी कि यहाँ पे लास्ट डिजिट क्या होगा Octal में सेवन लास्ट डिजिट होता है, तो वो लिख लिया। और ये इसका फॉर्मूला समझ लीजिएगा आप। अब क्या करेंगे हम कि यहाँ पे अगर ये वाला नंबर सिस्टम बात करें, ये वाली अगर हम पीछे से इसके चलें जीरो जीरो वन की ओर, तो जीरो जीरो वन को हम क्या लिखेंगे कि यहाँ पे कर देते हैं इसको स्टार्टिंग से जीरो जीरो वन था तो जीरो जीरो वन में जीरो हमने आगे लिया तो ये इधर जीरो लिख दिया, फिर ये जीरो लिया तो फिर ये यहाँ पे ध्यान दीजिएगा आप, चलिए इसको यहाँ पे स्टार्टिंग से ही लिया गया है, ठीक है, तो हम स्टार्टिंग से ले लेते हैं क्योंकि वो पहले मैंने स्टार्टिंग से लिया था तो स्टार्टिंग से ही बता देते हैं, यानी कि zero zero sorry zero one one, ठीक है। जीरो वन वन को करना है तो कैसे करेंगे हम कि जीरो तो जीरो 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 को जीरो कहते हैं लिख दिया, फिर टू की जगह वन था तो वन लिख दिया, फिर वन की जगह वन लिख दिया, क्योंकि हमारी जो संख्या थी वो थी हमारी जीरो वन वन, ठीक है। तो इसलिए हमने इसको चार की जगह पे जीरो आ रहा था तो जीरो लिख दिया, टू की जगह पे वन आ रहा था तो वन लिख दिया, फिर वन की जगह वन आ रहा था तो वन लिख दिया। अब इसको हम जोड़ेंगे तो चार की जीरो वैल्यू होती है, इसको हम कैलकुलेट नहीं करेंगे, ठीक है। वन की वैल्यू कितनी आई थी टू, और प्लस वन कर देंगे तो ये हो जाएगा आपका तीन, कुछ इस प्रकार से। इस चीज़ को थोड़ा सा ध्यान दे लीजिएगा, तो ये हो जाएगा आपका तीन, तो इसीलिए हम यहाँ पे लिख देंगे इसको तीन। अब आती है हमारी zero sorry zero zero one, zero zero one, इसको कैसे करेंगे हम, तो इसको यहाँ पे लिख देंगे चार प्लस दो प्लस वन, ठीक है। तो चार की वैल्यू जीरो है तो इसको हम नहीं काउंट करेंगे, दो की वैल्यू जीरो है तो इसको भी काउंट नहीं करेंगे, और वन की वैल्यू वन है तो फाइनली ये टोटल जब इसका कैलकुलेट करेंगे तो ये वन हो जाएगा, तो इसीलिए यहाँ पे इसकी वैल्यू वन आ जाएगी। अब हमारी फाइनल, अब नेक्स्ट वैल्यू जो है वो है one one zero. One one zero को कैसे काउंट करेंगे ये आप देख सकते हैं यहाँ पे, ये है हमारी वन वन जीरो, ठीक है। इसको कैसे काउंट करेंगे, इसको लिखेंगे वन वन और ज़ीरो, फिर इसके इधर लिख देंगे चार प्लस दो प्लस ज़ीरो यानी कि वन, तो इसकी वैल्यू ज़ीरो है तो इसको हम क्या करेंगे ज़ीरो ही लिख देंगे। तो चार और दो हो जाता है आपका छः, तो इसको जब हम ऐड करेंगे तो ये वैल्यू आ जाती है छः। कुछ ही इसी प्रकार से हम इसकी निकाल लेंगे और वैसे ही हम इनकी भी संख्या यहाँ पे ज्ञात कर लेंगे, इसकी वैल्यू भी इसी टाइप से ज्ञात कर लेंगे। तो फाइनली जो आएगा वो इसको इस तरीके से हम लिख देंगे कि three one six one point zero five seven one, और इसका बेस जो होता है वो एट होता है, तो यहाँ पे इसका बेस जो है वो एट लिख दिया, ये फाइनली इसका आंसर आ गया। और अब बात करते हैं हम binary to hexadecimal conversion. Binary to hexadecimal कैसे करेंगे, ये Binary में आपका यहाँ पे क्वेश्चन दिया हुआ है, इसको हमें कैसे चेंज करना है। तो जब Hexadecimal में कन्वर्जन करते हैं तो दशमलव के इस तरफ की संख्याओं को जो हमने यहाँ पे यहाँ पे अंदर किया हुआ है, इस जो ब्लू लाइन है उसके अंदर है, उतनी संख्याओं को दशमलव की इस तरफ की संख्याओं को क्या करना है आपको, लेफ्ट राइट साइड से लेके लेफ्ट साइड तक कुछ इस तरीके से इस वाले एरो के निशान तक, यानी कि इस वाले एरो के फॉर्म में आपको चार चार के पेयर में वहाँ पे आपको पेयर बना लेने हैं, चार चार डिजिट के पेयर बना लेने हैं। जैसे कि पहला पेयर बन रहा है आपका वन जीरो जीरो जीरो, तो ये हो गया आपका one zero zero zero. Next बचता है आपका कि वन वन जीरो, तो ये वाला आपका नेक्स्ट हो गया। और फिर बचता है आपका तीन डिजिट बचते हैं वन वन जीरो, तो अब तीन तीन डिजिट बचे आपके वन वन जीरो, तो इसलिए एक डिजिट के आगे इसका जीरो लगा लिया, क्योंकि जीरो लगाने से कोई फर्क नहीं पड़ेगा, लेकिन हमारा पेयर जो बनेगा तो वो काम हमारा यहाँ पे बन जाएगा। इसी प्रकार से दशमलव के लिए कुछ इस तरीके से चलेंगे हम यहाँ पे इस इस वाले उसमें इसमें चलेंगे, जो एरो का साइन बनाया है उस डायरेक्शन में चलेंगे हम। तो यहाँ पे इसी प्रकार से चार चार डिजिट का हम पेयर बना लेंगे ये भी, तो ये पेयर हमारा यहाँ पे सक्सेसफुली बन गया। अब क्या करेंगे हम कि आपको पता होना चाहिए Hexadecimal का जो नंबर्स में सिस्टम होते हैं कितने डिजिट होते हैं, पंद्रह डिजिट होते हैं, zero one two three four five six seven eight nine तक, और फिर टेन से लेके फिफ्टीन तक, जिसको टेन से लेकर फिफ्टीन तक हम A B C D E F तक काउंट करते हैं। तो इसको क्या लिखना है, इसके लिए जो फॉर्मूला लगाना है हमें वो लगाना है eight plus four plus two plus one is equal to fifteen, क्योंकि eight plus four plus two plus one is equal to आपका फिफ्टीन होता है। तो यहाँ पे हम सबसे पहले बात करेंगे आपके इस वाले की ज़ीरो वन वन ज़ीरो, इसकी वैल्यू कैसे छः आ रही है ये यहाँ पे देख लेना है आपको। इसकी वैल्यू छः आने के लिए आपने देखा होगा पहले लिखा था ज़ीरो फिर वन फिर वन फिर ज़ीरो, तो पहली संख्या ज़ीरो है इसलिए आठ जो है उसके सामने हमने ज़ीरो लिख दिया। अब आठ को हमें यहाँ पे काउंट नहीं करेंगे क्योंकि ये तो ज़ीरो हो गया आपका। सेकंड है आपका वन, तो चार के सामने आपका वन आता है तो चार के सामने वन लिख दिया। अब इसकी वैल्यू हम पूरी तरीके से चार काउंट करेंगे। फिर आता है आपका सेकंड ज़ीरो, तो इसको हमने सेकंड जो वन आता है वो टू के सामने आ जाएगा, तो क्योंकि इसकी वैल्यू वन होती है इसलिए यहाँ पे टोटल काउंट कर लेंगे। अब आता है आपका ज़ीरो, तो ज़ीरो जो है वो इसको इस तरीके से लिख लेंगे, वन के सामने होता है ज़ीरो, तो क्योंकि ये ज़ीरो है इसलिए अब इसको काउंट नहीं करेंगे। यहाँ पे ध्यान देना, अगर जो भी संख्या ज़ीरो आती है फिर उसको काउंट हम ज़ीरो ही मान लेते हैं। तो फाइनली क्या हो जाएगा आपका, यहाँ पे लिख देंगे हम, क्योंकि ये पूरा ज़ीरो हो गया तो ज़ीरो प्लस ये वैल्यू आपकी चार हो गई, चार प्लस ये वैल्यू आपकी दो हो गई तो दो प्लस ये वैल्यू आपकी ज़ीरो हो गई तो ज़ीरो, चार और दो और ज़ीरो और ज़ीरो, तो टोटल वैल्यू हो गई आपकी छः। तो इसीलिए यहाँ पे इसका जो नंबर सिस्टम ये बना आपकी, इसकी वैल्यू आई छः। कुछ इसी प्रकार से हम इनकी भी संख्या ज्ञात कर लेते हैं, ज़ीरो वन वन वन, इसकी भी ज्ञात करेंगे तो इसकी कैसे आएगी, इसको भी थोड़ा सा समझ लीजिएगा आप। इसकी संख्या थी ज़ीरो ट्रिपल वन, ठीक है, zero triple one, zero triple one, ये आपकी वैल्यू यहाँ पे हमें ज्ञात करनी है। तो इसको क्या करेंगे हम कि पहली संख्या जो एट है वो ज़ीरो हो जाएगी आपकी, यहाँ पे एट लिख देंगे, इसके सामने वन के सामने चार लिख देंगे, टू के सामने वन के सामने दो लिख देंगे और इसके सामने आप वन लिख देंगे। यहाँ पे आप देखेंगे तो एट की वैल्यू ज़ीरो है इसलिए इसको हम जोड़ेंगे नहीं। फिर ये आपका तीनों वन है तो तीनों को जोड़ देंगे, चार plus two plus one is equal to चार और दो छः और एक होता है आपका सात, तो इसकी वैल्यू आएगी आपकी सात। यहाँ पे आप देखेंगे ये आपकी वैल्यू सात यहाँ पे मैंने पहले से लिखी हुई है। तो इसी प्रकार से जितने भी चारों पेयर थे चारों की संख्या को कुछ इसी तरीके से हमें फाइंड आउट कर लेनी है वैल्यू, और वैल्यू फाइंड आउट करने के बाद उसको हम इस तरीके से लिख देंगे। इसको ऐसे में लिखेंगे ठीक है, और इसको ऐसे में लिख देंगे। ध्यान देना है आपको यहाँ पे जो इसकी संख्या आ रही है ये बी आ रहा है, तो जब इसको टोटल कर रहे थे तो वहाँ पे 11 आ रहा था और 11 की वैल्यू होती है वो बी होती है, तो इसीलिए वहाँ पे 11 नहीं लिखना है बल्कि बी लिखना है, क्योंकि Hexadecimal में हम 9 के बाद ए बी सी डी में उसको डिनोट करते हैं। तो ये आपकी इसकी यहाँ पे आंसर हो जाएगा। तो यहाँ तो आपको बता दिए कि बाकी के, अब देखते हैं यहाँ पे Octal टू Binary को कैसे चेंज करते हैं। Octal से हमें Binary में चेंज करना है तो उसके लिए हम कैसे चेंज करेंगे, तो इसके लिए Octal में यहाँ पे दिया हुआ है, इसका Binary फॉर्मेट हमें ज्ञात करना है। तो उसके लिए क्या करेंगे, हम सेवन है तो सेवन को ज्यों को त्यों कुछ इस प्रकार से यहाँ पे लिख लेंगे जैसा हमने ये लिखा हुआ है, ठीक है। फिर थ्री को लिख लेंगे, ये लिखा हुआ है, फिर सिक्स को यहाँ पे लिख लेंगे, ये लिखा हुआ है। अब सेवन की वैल्यू कैसे निकालते हैं, जो फॉर्मूला था हमारा Octal के लिए four point two plus one is equal to seven होता है आपका, तो यहाँ पे इसकी सेवन वैल्यू होती है, इसीलिए यहाँ पे वन लिख देंगे, फिर वन लिख देंगे और फिर वन लिख देंगे, क्योंकि पहली वैल्यू सेवन है। तो Binary में इसको हम ट्रिपल वन से लिख देंगे, कुछ इस प्रकार से ये लिख दिया हमने। अब आता है हमारा थ्री, तो थ्री को कैसे निकालेंगे हम, यहाँ पे हमें निकालना है थ्री, तो थ्री को कैसे निकालेंगे, four plus two plus one बराबर आपको यहाँ पे थ्री ज्ञात करना है। थ्री अब हमारा कैसे बनेगा, जब हम थ्री हमारा तब बनेगा जब हम फोर को ज़ीरो करेंगे, फिर ये आपका टू प्लस वन थ्री हो जाएगा, तो इसलिए यहाँ पे ज़ीरो कर दिया और यहाँ पे वन कर दिया, यहाँ पे वन कर दिया, तो यहाँ पे थ्री की वैल्यू आ गई ज़ीरो वन वन। इसी प्रकार से सिक्स को निकालेंगे तो सिक्स कैसे बनता है हमारा, सिक्स बनेगा four plus two plus one बराबर, तो सिक्स बनाना है तो सिक्स के लिए हमें ज़ीरो जो वन है उसकी वैल्यू ज़ीरो करनी होगी, तो यहाँ पे वन, यहाँ पे वन, यहाँ पे ज़ीरो, तो ये हो जाएगा आपका यहाँ पे सिक्स। ठीक है, तो इसी प्रकार से अगर दशमलव की बात आती है तो दशमलव में भी हम उसी टाइप से उसको काउंट कर लेते हैं। तो ये आपका टोटल आंसर यहाँ पे इस प्रकार से ये बन गया। अब बात करते हैं Octal टू Decimal कन्वर्जन के लिए। तो Decimal आपका यहाँ पे Octal में दिया हुआ है, Decimal में हम इसको ज्ञात करना है। तो सबसे पहले हम दशमलव की जितनी भी पहली संख्या है, दशमलव की पहली कितनी है, दो चार छः, यानी कि दो सौ छियालीस दशमलव को पहले की संख्या है, तो उसको हम लिख लेंगे यहाँ पे कुछ इस प्रकार से हमने उसको लिख लिया। फिर इसके बाद क्या करेंगे कि Octal से Decimal में कन्वर्ट कर रहे हैं, तो यहाँ पे एट Octal का बेस होता है, इसीलिए यहाँ पे दो पहले लिखा हुआ है तो दो लिख लिया हमने। Octal का बेस एट होता है, एट लिख लिया। अब टू पावर जो आई है वो कहाँ से आई है, तो दो के पहले दो के बाद कितने डिजिट हैं आपके, दो, ठीक है, ये काउंट नहीं करना, दशमलव वाली संख्या भी काउंट नहीं कर रहे हैं हम। तो दो के बाद कितने डिजिट आ रहे हैं, चार और छः, तो ये कितने डिजिट हुए, टू, तो इसीलिए यहाँ पे हमने टू इसकी पावर बना दी। अब बात करती है नेक्स्ट पॉइंट, यानी कि नेक्स्ट इसकी डिजिट आती है फोर, तो फोर को हमने इस प्रकार से लिख लिया। फिर आता है आपका Octal बेस होता है, तो एट हो गया आपका, और फोर के बाद टोटल डिजिट कितना बचता है, एक बचता है, तो एक उसकी पावर बना देते हैं हम। फिर बात करते हैं सिक्स की, तो यहाँ पे सिक्स लिख लिया, फिर इसको मल्टीप्लाई किया, एट एट Octal का बेस होता है। और ज़ीरो कहाँ से आया, क्योंकि सिक्स के बाद कोई भी डिजिट नहीं है, हालांकि डिजिट है लेकिन दशमलव लगा हुआ है, तो वो हमें काउंट नहीं करना होता है, उसको हम फिर ज़ीरो बना देते हैं। तो ये आपका ज़ीरो हो गया। अब बात करते हैं हम दशमलव से इस तरफ की, ठीक है। तो दशमलव से इस तरफ की सबसे पहली संख्या आती है पाँच, और पाँच जो है वो कितनी पावर है, वन, पहली संख्या है इसलिए वहाँ पे पावर माइनस वन कर दी। सेकंड आपका आता है टू, एट की पावर डिजिट टू कौन से स्थान पे आता है, सेकंड स्थान पे आता है यहाँ पे, ठीक है, क्योंकि पहले स्थान पे पाँच लिखा हुआ है, दूसरे स्थान पे टू आएगा, तो जितने स्थान पे आता है उतना उसकी माइनस की पावर बना देते हैं। तो ये इसकी माइनस की पावर बना दी। फाइनली जब इसको कैलकुलेट करते हैं तो कुछ इस प्रकार से आएगा, और जब इसको फाइनली कैलकुलेट करेंगे तो ये आपका आंसर हो जाएगा। तो ये तो था आपका पहला, हमने देखा Octal टू Binary, फिर देखा हमने Octal टू Decimal. अब तीसरा आता है Octal टू Hexadecimal. तो Octal टू Hexadecimal हम डायरेक्टली उसको चेंज नहीं कर सकते हैं, इसके लिए हमें क्या करना होगा कि Octal से पहले हमें Binary कन्वर्जन करना होगा और फिर Binary से हमें Hexadecimal कन्वर्जन करना होगा। तो डायरेक्टली इसको चेंज करने की कोई भी मेथड नहीं होती है, ठीक है। अब आते हैं हमारे decimal hexadecimal to binary. Hexadecimal को Binary में कैसे कन्वर्ट करना है, यहाँ पे इसका एक आपको यहाँ पे क्वेश्चन दिया हुआ है, इसको आपको फाइंड आउट करना है। पहली संख्या दो लिखी हुई, दूसरी संख्या एफ लिखी हुई है, एफ की वैल्यू आपकी कितनी होती है, वो होती है आपकी पंद्रह। तो यहाँ पे हम पंद्रह लिख लेते हैं, मान लेते हैं। नौ आपका लिखा ही हुआ है, फिर लिखा हुआ है आपका ए, और ए की वैल्यू कितनी होती है आपकी टेन, ठीक है। तो ये लिख लिया हमने। अब सिंपली सा उसके लिए यही फॉर्मूला लगाया एट फोर टू वन वाला, प्लस वाला, ठीक है। तो यहाँ पे अगर टू की बात करें तो टू को कैसे हम बनाएंगे, तो जैसे eight plus four plus two plus one होता है, तो टू को कैसे बनाएंगे, इसके लिए हमें ऐड करना है तो एट की वैल्यू ज़ीरो करनी होगी, फोर की वैल्यू ज़ीरो करनी होगी, टू की वैल्यू हमें वन करनी होगी और वन की वैल्यू हमें ज़ीरो करनी होगी, तो ये बन जाएगा आपका टू। तो इसीलिए यहाँ पे इसका जो कन्वर्जन हुआ वो हुआ ज़ीरो ज़ीरो वन ज़ीरो, तो इसीलिए यहाँ पे ज़ीरो ज़ीरो वन ज़ीरो हमने लिख दिया। अब बात आती है एफ की, तो एफ को बोलते हैं हम पंद्रह। पंद्रह को कैसे बनाएंगे, आठ प्लस चार प्लस दो प्लस एक बराबर होता है आपका पंद्रह, यानी कि सभी संख्याओं की वैल्यू आपको वन लिखनी होगी, वन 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 इस प्रकार से। तो एफ की वैल्यू आ गई आपकी वन वन वन, कुछ इस प्रकार से, ये आपने यहाँ पे लिख दिया। इसी प्रकार से नाइन को चेंज कर लेंगे, ए की वैल्यू आपकी टेन होती है तो टेन को हम बना लेंगे, फिर इसी प्रकार से इसको लिख देंगे और सिंपली सा फिर इसका जो भी इसका आंसर आया वो लिख देंगे। तो ये आपका यहाँ पे आंसर होगा। ध्यान दीजिएगा यहाँ पे स्टार्टिंग में सबसे पहले दो जीरो आए हैं तो इनको हम हटा भी सकते हैं, तो इनको हटा के हम ये इसका आंसर बना दिया, ठीक है। तो ये हो गया आपका Hexadecimal टू Binary कन्वर्जन। अब बात करते हैं Hexadecimal टू Decimal कन्वर्जन हम कैसे करेंगे। Hexadecimal को Decimal में कैसे कन्वर्ट करेंगे, तो इसके लिए ये आपका इसका क्वेश्चन लिखा हुआ है, यहाँ पे इसका Decimal में निकालना है तो वो Decimal का बेस टेन होता है।
इसको करेंगे क्या, सिंपली पहला डिजिट दिया है फोर, तो फोर को लिख लेंगे। पहले हम बात करेंगे दशमलव की इस तरफ की संख्या को, जितना मैंने यहाँ पे इसको अंडर किया हुआ है, ठीक है, अंडर ब्रैकेट या जो भी कह सकते हैं, ये इसको अंदर कर दिया है, उतनी संख्या को लिखेंगे। तो पहला आता है आपका चार, चार लिख दिया। अब हम कैसे कन्वर्ट कर रहे हैं, Hexadecimal को Decimal में कन्वर्ट कर रहे हैं, तो चार लिख लिया। फिर इसके बाद Hexadecimal का बेस सोलह होता है, तो सोलह लिख लिया। अब पावर कैसे बनाएंगे इसकी, चार के बाद कितने डिजिट हैं आपके, तीन डिजिट हैं, तीन डिजिट हैं, तो ये आपको तीन की पावर लिख देनी है। कुछ इसी प्रकार से पाँच के लिए भी कर देंगे, फिर आठ के लिए भी कर देंगे, जैसा हम बाकी में करते आए हुए हैं। अब डी के लिए भी कर देंगे ऐसा, लेकिन डी की वैल्यू कितनी होती है आपकी, ए बी सी डी, ठीक है, डी की वैल्यू आपकी तेरह होती है, तो ठीक है। फिर बाद में जब कैलकुलेट करेंगे तो डी की जगह हम तेरह लिख देंगे, जो से कि यहाँ पे लिखा हुआ है हमने, ठीक है। अब ये हो जाएगा आपका। अब दशमलव की इस तरफ की संख्याओं की अगर बात करें तो उसके लिए वैसा ही सिस्टम अपनाते हैं कि पहला पहला डिजिट लिख लिया, फिर वो डिजिट का कौन से स्थान पे है, पहले डिजिट पे है, तो उसकी पावर माइनस वन करके इस प्रकार से लिख देते हैं। फाइनली जब इसको कैलकुलेट करते हैं तो इस प्रकार से आपका जो फाइनली कैलकुलेशन आता है वो ये कैलकुलेशन आ जाता है, ये इसका आंसर हो जाता है। अब यहाँ पे आप बात करेंगे कि Hexadecimal टू हमने Binary कन्वर्ट कर लिया, Hexadecimal टू Decimal कन्वर्ट कर लिया। अब तीसरा आता है Hexadecimal टू Octal, तो वो डायरेक्टली कन्वर्ट नहीं होगा। Hexadecimal टू Octal कन्वर्ट करने के लिए Hexadecimal को पहले हम Binary कन्वर्ट करेंगे और फिर Binary को Octal में कन्वर्ट करेंगे। तो ये टोटल आपके नंबर सिस्टम थे, जितने भी नंबर सिस्टम थे इनका कन्वर्जन क्या होता है, कैसे होता है, सारी आपको यहाँ पे वीडियो में मैंने बता दिया है। अगर आपको वीडियो पसंद आया होगा तो इस वीडियो को ज़रूर से लाइक कर दीजिएगा, अपने दोस्तों के साथ भी शेयर कर दीजिएगा ताकि वो लोग भी इसको बहुत अच्छे से समझ सकें। और अपने एग्जाम में ऐसी पॉसिबिलिटी है कि इससे दो नंबर का क्वेश्चन आ सकता है, तो आप इस दो नंबर को यहाँ पे बिल्कुल हंड्रेड परसेंट पक्का कर लीजिएगा। और अगर आप चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब तो कर ही लीजिएगा, क्योंकि यहाँ पर रेलवे जेई की प्रिपरेशन जो इलेक्ट्रॉनिक्स के अंतर्गत जितनी भी ब्रांचेज आती हैं उनकी हम इस चैनल पर प्रिपरेशन करवाने वाले हैं, जो कि एक फरवरी से आपकी स्टार्ट करवा दी जाएगी। तो मिलते हैं हम अगले वीडियो में। Thank you for watching this video.